सुप्रीम कोर्ट से ज़मानत मिलने के बावजूद ऑल्ट न्यूज़ के सह संस्थापक मुहम्मद ज़ुबैर अभी दिल्ली पुलिस की हिरासत में ही रहेंगे। आखिर क्यों? इस सवाल के उत्तर को तलाशने की कोशिश करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने फैक्ट चेक करने वाली वेबसाइट ऑल्ट न्यूज़ के सह संस्थापक मुहम्मद ज़ुबैर को सशर्त अंतरिम जमानत दी है। शुक्रवार को जस्टिस इंदिरा बनर्जी और जस्टिस के के माहेश्वरी की बेंच ने फैसला लिया। उन्होंने इस मामले में उत्तर प्रदेश सरकार और यूपी पुलिस को नोटिस भी दिया है। सुनवाई के दौरान सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने अंतरिम जमानत का विरोध करते हुए अदालत से आग्रह किया था कि इस अंतरिम फैसले को टाल दिया जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनकी इस गुजारिश को खारिज कर दिया। ये जमानत मुहम्मद ज़ुबैर पर उत्तर प्रदेश पुलिस की ओर से एक जून को सीतापुर में दर्ज एफ I R के जुड़े मामले में मिली है। यूपी पुलिस ने ज़ुबैर द्वारा किए गए उस ट्वीट पर कार्रवाई की थी जिसमें उन्होंने यति नरसिम्हानंद, बजरंग मुनि और आनंद स्वरूप को हेट मॉन्गर्स यानी नफरत फैलाने वाला बताया था। याद दिला दें कि यति नरसिम्हानंद ने हरिद्वार में आयोजित धर्म संसद में मुसलमानों के नरसंहार करने और हिंदुओं से हथियार उठा लेने की अपील की थी। बजरंग मुनि ने हिंदू नववर्ष के दिन एक मुस्लिम मोहल्ले में जाकर मस्जिद के सामने कहा था, यदि किसी हिंदू लड़की को छेड़ा गया तो वे मुस्लिम महिलाओं को उनके घर से ले जाकर उनका बलात्कार करेंगे। बाद में वे गिरफ्तार किए गए थे और फिर उन्हें जमानत भी मिल गई। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा कि मुहम्मद ज़ुबैर के खिलाफ उत्तर प्रदेश के सीतापुर में दर्ज एफ I R के मामले में ही है, किसी और मामले में नहीं। लेकिन मुहम्मद ज़ुबैर पर एक दूसरा मामला भी चल रहा है। दिल्ली पुलिस ने पाँच साल पुराने एक ट्वीट के आधार पर ऑल्ट न्यूज़ के सह संस्थापक के खिलाफ एफ I R दर्ज की थी। दिल्ली पुलिस का कहना है कि मुहम्मद ज़ुबैर के उस ट्वीट से हिंदुओं की भावनाएं आहत हुई हैं और इससे दो समुदायों के बीच शत्रुता बढ़ने की आशंका है। इन दो कारणों से उनके खिलाफ एफ I R दर्ज किया गया है। वे इस मामले में दिल्ली पुलिस के हिरासत में हैं और अभी कुछ दिन रहेंगे। यही कारण है कि मुहम्मद ज़ुबैर ज़मानत मिलने के बावजूद जेल में ही रहेंगे।